हेलो बच्चों, ms mathematics में आप सभी का स्वागत है। मैं सोनू गुप्ता। अभी हम लोग पढ़ रहे थे क्लास टेंथ का रियल नंबर फर्स्ट चैप्टर, ठीक है। और फर्स्ट चैप्टर में पार्ट वन हमारे यूट्यूब चैनल पर पब्लिश कर दिया गया और ये सेकंड पार्ट है जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों the fundamental theorem of arithmetic, ठीक है। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक हम लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों। यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्योरम 1.2। अब ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक क्या कहता है बच्चों, इसको देख लेते हैं एक बार, ठीक है। Every composite number can be expressed as a product of primes, ठीक है, and its factorization is unique apart from the order in which the prime factors occur. कहता है कि हर एक कंपोजिट नंबर को हम लोग प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स के फॉर्म में लिख सकते हैं और उसका जो फैक्टराइजेशन भी होगा वो यूनिक होगा। मतलब हर एक कंपोजिट नंबर का फैक्टराइजेशन यूनिक होगा। ये बात तो सिंपली यहाँ से एग्जांपल के जरिए हम समझ सकते हैं बच्चों। तो एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जांपल के तौर पे देखिए एक शॉर्टकट एग्जांपल लेते हैं। Four is that the smallest composite number. Four को हम लिख सकते हैं टू इंटू टू और टू दो टू टू दोनों जो है प्राइम नंबर है, तो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर में हम लिख सकते हैं। तो फोर एक कंपोजिट नंबर है जिसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर में हमने लिखा। सिक्सटी फाइव यहाँ पर है, सिक्सटी फाइव को देख लेते हैं। सिक्सटी फाइव का सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हैं फैक्टर्स फाइंड आउट करने के लिए बच्चों। तो यहाँ से हम लोग देखेंगे अगर तो फाइव से अगर करें फाइव वन जा फाइव थ्री जा और थर्टीन वन जा। ओके, सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फाइव इंटू थर्टीन, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव को हम लिख सकते हैं five into thirteen product of क्या, product of prime numbers. Fifty four, fifty four का फैक्टराइजेशन कर दीजिए। फिफ्टी फोर का फैक्टराइजेशन किए टू टू ज़ा फोर टू सेवन जा एंड थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा वन एंड थ्री वन जा। ओके, सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फिफ्टी फोर को two into three into three into three. Okay, so यहाँ पर हम लोग 54 को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स के फॉर्म में लिखा। आप देख सकते हो कि तीनों का जो फैक्टराइजेशन है वो यूनिक है अपने आप में। देखो यहाँ पर टू इंटू टू, यहाँ फाइव इंटू थर्टीन है, यहाँ पर two into three into three into three हो। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि दोनों चीज़ें काम कर रहा है। थ्योरम क्या कहता है कि एवरी कंपोजिट नंबर, कोई भी कंपोजिट नंबर फोर हो, सिक्सटी फाइव हो, फिफ्टी फोर, सबको हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स के फॉर्म में लिख दिया और उसके साथ साथ उसका फैक्टराइजेशन भी यूनिक हुआ। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि यहाँ से आपको समझ में आया कि ये जो थ्योरम वन पॉइंट टू है वो क्या कहता है। अब आते हैं एक्सरसाइज पे बच्चों। 1.2 एक्सरसाइज करते हैं और उसमें देखते हैं कि क्या कहता है क्या नहीं कहता है। Express each numbers as a product of its prime factors. देखिए हर एक नंबर्स को कह रहा है कि प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स में हमको एक्सप्रेस करना लिखना है। तो बच्चों आप पहले भी इससे भी पहले प्राइम फैक्टराइजेशन पढ़े होंगे और प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे किया जाता है ये भी आपको पता होगा। तो फैक्टर्स निकालने के लिए प्राइम फैक्टराइजेशन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो टू सेवन जा यहाँ पर हो गया आपके पास, फिर टू थर्टी फाइव हो गया, फिर यहाँ से आप फाइव सेवन जा, फिर सेवन वन जा। ओके, सो यहाँ पर वन फोर्टी को हम लिख सकते हैं two into two into five into seven. So यहाँ पर हमने लिख दिया एक सौ चालीस को हमने लिख दिया दो गुने दो गुने पाँच गुने सात, यानी प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स। तो बच्चों यहाँ से समझ में आ गया कि प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स कैसे लिखा जाता है किसी भी कंपोजिट नंबर को, ठीक है। एक यहाँ पर हम बना देते हैं थर्ड वाला बना देते हैं, ठीक है। थ्री एट टू फाइव का हमको प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। फाइव से ये जाएगा फाइव सेवन जा thirty five, okay, three two five six जा thirty and two five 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 जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव।
ओके सो यहाँ पर बचा टू फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव फाइव थ्री जा ओके सो थ्री फाइव जा फिफ्टीन थ्री वन जा थ्री थ्री वन जा थ्री थ्री सेवन जा सेवेंटीन एंड सेवेंटीन वन जा ओके सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं थ्री एट टू फाइव को लिख सकते हैं five into five into three into three into three into seventeen okay तो बच्चों आपने देखा क्या कि थ्री एट टू फाइव यानी three thousand eight hundred twenty five को हम लिख सकते हैं product of prime numbers five भी प्राइम नंबर्स है थ्री भी प्राइम नंबर्स है एंड सेवनटीन भी प्राइम नंबर्स है। तो यहाँ से थ्योरम समझ में आएगा बच्चों। बाकी के जो क्वेश्चन है यहाँ पर one fifty six two four five ये आप होमवर्क भी कर सकते हैं बच्चों। काफ़ी सिंपल है, इसी मेथड पे आपको बनाना है। आप चेक कर सकते हैं कि क्या आप बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बच्चों। यहाँ पर देखते हैं find the LCM and HCF of the following pairs of integers and verify the LCM into HCF is equal to product of two numbers. Okay कहता है कि यहाँ पर गिवन पेयर ऑफ नंबर्स दिया है, इसका एलसीएम एचसीएफ निकालना है एंड देन आफ्टर वेरीफाई करना है कि LCM into HCF is equal to होता है product of two numbers, product of two numbers. यानी कि सपोज मानते हैं कि हमारे पास दो नंबर्स है ए और बी, दो नंबर अगर गिवन दिया हो तो कहता है कि HCF into LCM is equal to होता है ए इंटू बी, यानी product of the given numbers. ये हमको वेरीफाई करना है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। बाकी यहाँ पर आपके पास ये जो गिवन नंबर दिया हुआ है इसका एलसीएम एचसीएफ सबसे पहले निकालना है बच्चों। तो एलसीएम एचसीएफ कैसे निकालते हैं बच्चों, तो सिंपली डिवीजन मेथड से भी आप निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपको नहीं बोल रहा है कि आप प्राइम फैक्टराइजेशन से निकालिए या डिवीजन से निकालिए, किससे निकालिएगा, आपको जो सुविधा लगे, जो आसान लगे उसी से निकालिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप, आप यहाँ पर क्या निकाल सकते हैं, आप निकाल सकते हैं एलसीएम डिवीजन मेथड से, ठीक है। तो टू सिक्स और नाइन वन, अगर जिसको भी डिमांड होगा प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी निकालना है एलसीएम और एचसीएफ निकालना सिखाना है, उस दिन आप कमेंट कीजिए फटाक से एंड देन आफ्टर हम आपको एक स्पेशल वीडियो बनाकर दिखा देंगे, दे देंगे जिसमें आप आसानी से सीख सकते हैं। सो यहाँ पर फिलहाल तो हम डिवीजन मेथड से बनाने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स है, नाइन वन है, तो ये टू से तो दोनों चीज़ें जाएंगी नहीं, तो यहाँ पर तो एज पॉसिबल ये होगा नहीं। बाकी ये थर्टीन से जाने वाली चीज़ दिख रही है, सीधे सीधे थर्टीन टू या ट्वेंटी सिक्स हो जाता है और, और, और फिर उसके बाद सेवन टाइम्स में ये नाइन्टी वन हो जाएगा ना, तेरह सात इक्यानवे, ठीक है, तेरह सात इक्यानवे, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन हो गया, ठीक है। तो टू और सेवन वन में गया। अब उसके बाद क्या जाएगा, क्या जाएगा, एज पॉसिबल लग रहा है कि जाएगा, नहीं जाएगा। तो नहीं जाएगा तो क्या करना है बच्चों, तो हमको एलसीएम निकालना बच्चों। तो एलसीएम इज इक्वल टू लिखेंगे thirteen into two into seven लिख देंगे, तो कितना हो जाएगा थर्टीन टू जा twenty six, twenty six into seven, तो सेवन सिक्स जा कितना हो जाएगा, होगा forty two, two seven two जा फोर्टीन, फोर्टीन और फोर कितना हो जाएगा एटीन, यानी वन एटी टू एलसीएम निकल गया बच्चों। अब हम लोग क्या करते हैं, एचसीएफ निकालते हैं, डिवीजन मेथड से निकाल ले बच्चों, डिवीजन मेथड से निकालते हैं। तो छब्बीस दिया कितना होगा, छब्बीस दिया, बीस दिया साठ, छः दिया अठारह यानी अठहत्तर, तो छब्बीस दिया कितना हो गया अठहत्तर, ठीक है, छब्बीस दिया अठहत्तर हो गया। ग्यारह में से आठ गया तीन बचा और आठ में से सात गया एक बचा। अब तेरह से छब्बीस गया तो कितना बार में, दो बार में, तो छब्बीस गया। तो कितना एचसीएफ निकल गया बच्चों, कितना एचसीएफ निकल गया, thirteen is that the HCF.
तो इससे बच्चों कितना निकल गया, थर्टी निकल गया। डिवीजन मेथड से हमने बताया। ओके, अब वेरीफाई करना है बच्चों, L H S R H S. L H S में है L C M into H C F, L C M into H C F, ठीक है। तो L C M into H C F करना है बच्चों। यहाँ पर एल सी एम हमने निकाला कितना 182 और एच सी एफ कितना है 13 है। मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं तो थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स और थर्टीन एट जा कितना हो जाएगा बच्चों। तो डायरेक्टली अगर हम लोग करें तो तेरह सात इक्यानवे और तेरह आठ एक सौ चार, ठीक है, तो एक सौ चार, तो तेरह दूना छब्बीस, एक सौ चार, एक सौ छः होगा तो छः, ठीक है, और कैरी करेंगे कितना दस, ठीक है, तो तेरह कम तेरह दस तेईस, ठीक है, तो ये तेईस सौ छियासठ आएगा बच्चों, ठीक है। हमने डायरेक्ट थर्टीन का मल्टीप्लिकेशन वन एटी टू से कर दिया, आप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब R H S, L H S हमने देख लिया, आर एच एस देख लेते हैं, राइट हैंड साइड देखते हैं। तो ए इंटू बी ये फॉर्मूला, यानी दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो twenty six into ninety one करना है, twenty six into ninety one हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं और जैसे भी आपको सुविधा लगे वैसे कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है बच्चों। तो हम लोग यहाँ पर सिंपल एकदम मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं जिससे कि आपको आसानी हो समझना। सिक्स टू नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर और नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन और फाइव कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ये हो गया सिक्स सिक्स थ्री टू, तो यहाँ पर कितना आ गया टू थ्री सिक्स सिक्स, ये तो पक्का आने वाला ही था बच्चों, ठीक है। तो L H S is equal to हो गया आर एच एस। अब यही वेरीफाई करना था बच्चों, बस यहाँ से फाइनल हो गया चीज़ें, ठीक है। पहले तुमको एच सी एफ निकालना था, फिर एल सी एम निकालना था, फिर L C M into H C F is equal to A into B करना था, यानी वेरीफाई करना था। फाइनली ये क्वेश्चन फर्स्ट वाला बन गया। ठीक उसी प्रकार से आपको सेकंड थर्ड क्वेश्चन भी बनाना है, तो सेकंड क्वेश्चन भी हम बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप बना लीजिएगा भी या हम बना भी देंगे। तो देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन कैसे बनता है, five one zero nine two, इन दोनों का हमें क्या निकालना है, सबसे पहले एल सी एम निकालना है। टू से जाएगा, टू टू ज़ा फोर और वन वन, टू फाइव ज़ा टेन और वन जीरो, वन जीरो, तो फिर कितना हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। ओके, सो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो टू सेवन टू फोर ज़ा एट और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। ओके, अब यहाँ से हम लोग देखें तो कितने से जाएगा ये हम लोग को चेकआउट कर लेना है। ये फोर्टी सिक्स है और टू फाइव फाइव है, तो हम लोग देखें कि कितने से जाएगा और ये जाएगा भी या फिर नहीं जाएगा। तो फाइव फाइव टेन और टू ट्वेल्व, यानी ये थ्री से जाने लायक दिख रहा है, नहीं, थ्री से भी नहीं जाएगा, ये थ्री से भी ये नहीं जाएगा। कौन से नंबर से ये जाएगा अंदाज़ा लगाइए, कौन से नंबर से ये जाएगा। फाइव से तो जाएगा नहीं और टू से जाएगा नहीं, वो कितने नंबर से जाएगा आप चेकआउट कीजिए।
चेकआउट कीजिए कितने नंबर से जाएगा। टू फाइव फाइव है तो ये और फोर्टी सिक्स दोनों को हमको कटाना है। क्या किसी नंबर से ये आ, कटेगा कि नहीं कटेगा ये भी चेक कर लेना है। तो टू फिफ्टी फाइव है तो ये तो फाइव से जाएगा या फिर थ्री से भी जा सकता है। फाइव फाइव टेन और टू ट्वेल्व, तो ट्वेल्व यानी ट्वेल्व डिजिट्स का ऐड करने पर जितना आता है उस उतना को चेक करना होता है क्या वो थ्री से डिविजिबल है या नहीं। लेकिन यहाँ पर ये थ्री से डिविजिबल नहीं है तो ये पॉसिबिलिटीज़ नहीं बन रहा है। थर्टीन से होगा नहीं, सेवनटीन से होगा नहीं, ट्वेंटी थ्री एक दिख रहा है, ट्वेंटी थ्री से ये जाएगा ही नहीं, ट्वेंटी थ्री से ये कभी नहीं जाएगा। यानी अगर हम लोग देखें तो यहाँ से आगे अभी नहीं कटेगा। तो अगर हम मान के चलते हैं two into two fifty five into forty six, okay, so यहाँ पर इसका एलसीएम यही निकल के रह जाएगा, ठीक है, इससे आगे नहीं जाएगा। बस ये देख लेते हैं। अब एच सी एफ निकाल कर चेकआउट कर लेते हैं। तो 92 से 510 को डिवाइड करना है, देखते हैं कितना बार में जाएगा। तो नौ पाँच पैंतालीस, यानी पाँच बार में तो बिल्कुल जाएगा, नौ पाँच पैंतालीस यानी कि ये हो जाएगा चार सौ साठ, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास बचेगा कितना, पचास, ठीक है, पचास नाइन्टी टू एक बार में जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टी टू, ठीक है, फिफ्टी बचेगा तो five five one fifty one times में जाएगा तो ये बचेगा आपका कितना एट और ये बचेगा फोर्टी टू, तो फिर कितना बार में जाएगा आठ पाँच चालीस, यानी कि चालीस, ठीक है, दो बचा आठ, तो दो चौका आठ कट गया, तो कितना एच सी एफ आ गया दो, तो एच सी एफ कितना आ गया, एच सी एफ आ गया आपके पास दो, बिल्कुल सही है। मतलब कि ये आपके पास एल सी एम निकल गया और ये आपके पास क्या निकल गया, एच सी एफ निकल गया। सो यहाँ पर L C M into H C F करना हमें, तो L C M into H C F जो हो गया वो आर एच एस हो जाएगा, L C M into H C F R H S हो जाएगा, तो R H S is equal to कितना हो गया two into two five five into forty six, sorry हाँ ये हो गया आपका एल सी एम, ठीक है, और एच सी एफ में हो गया टू। तो एक बार हमने टू से डिवाइड किया तो वही वाला टू यहाँ पे आ गया और यहाँ पर हमने क्या कर दिया इसको फाइव वन ज़ीरो, ये एल एच एस हो गया, L H S into ninety two. तो यहाँ पर आप अगर मल्टीप्लाई करो तो दोनों तरफ सेम चीज़ मिलने वाला है, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ से इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव हंड्रेड टेन और इसको कर दोगे तो नाइन्टी टू, और इधर भी फाइव हंड्रेड टेन नाइन्टी टू। तो यहाँ से वेरीफाई कर लोगे बच्चों, ये डायरेक्टली वेरीफाई हो गया। अब यहाँ पर लिख सकते हो बच्चों L H S is equal to R H S, ठीक है। तो इस तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं। एक अगला वाला है थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स और फिफ्टी फोर, तो काफ़ी ये सिंपल है, ठीक है, छोटा नंबर है, आप कर सकते हो। तो ये आपका होमवर्क रहा है, ये आप अपने से खुद से कर लीजिएगा, ठीक है बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग और अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। Find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method. अब देखिए स्पेशलाइजेशन कर दिया बच्चों, स्पेशलाइजेशन क्या किया कि एलसीएम एचसीएफ तो निकालना है, लेकिन हम लोगों को प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड इस्तेमाल करके ही निकालना है, ऐसे नहीं निकालना है।
तो फिर क्या ही करना, तो ट्वेल्व, फिफ्टीन और ट्वेंटी वन है, तो बारह का सबसे पहले हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, फिर उसके बाद पंद्रह का करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इक्कीस का करेंगे। तो ये हो गया दो, दो छक्के बारह, दो तीन छः और तीन एकम तीन, तो बारह का हो गया दो गुने दो गुने तीन। इसका कर लेते हैं तो तीन पाँच पंद्रह और पाँच एकम पाँच, तो पंद्रह का हो गया कितना, तीन गुने पाँच। और इक्कीस का अगर हम लोग देखें तो तीन सात इक्कीस और सात एकम सात, तो इसका हो गया कितना, इक्कीस का तीन गुने सात। अब यहाँ पर हम लोग बच्चों देखेंगे एलसीएम भी निकालना और एचसीएफ निकालना है। एलसीएम निकालना होगा तो हम लोग देखेंगे कि कॉमन कौन सा है। एलसीएम में सबसे पहले कॉमन चेकआउट करेंगे। देखिए थ्री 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 एक कॉमन आपको निकल गया, थ्री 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 कॉमन निकल गया। उसके बाद कोई भी अंक, कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है, कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है तो फिर एलसीएम निकालेंगे हम लोग। बाकी एक कॉमन है उसको एक बार लिखना है, जो कॉमन नहीं है उसको जितना है उतना लिख देना है बच्चों। तो यहाँ पर अगर एलसीएम निकालना होगा तो ये हो गया आपके पास बचा कितना है यहाँ पे टू इंटू टू, ठीक है। और यहाँ पर थ्री के बदला एक थ्री लिखाएंगे क्योंकि वो कॉमन हो गया, और इंटू फाइव इंटू सेवन, तो हम लोग का हो गया टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा कितना हो जाएगा सिक्सटी, और sixty four hundred twenty. Okay, so ये तो आपका निकल गया। अब हम लोग देख लेते हैं एच सी एफ निकाल के। तो एच सी एफ अगर निकालना हो तो एच सी एफ में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, एच सी एफ में हम लोग क्या करते हैं, एच सी एफ में हायर कॉमन फैक्टर देखते हैं, मतलब कि कौन हाईएस्ट कॉमन कॉमन फैक्टर है, मतलब इसमें कॉमन कौन सा है, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि three is that the common factor, मतलब बाकी तो कॉमन नहीं है, थ्री को छोड़ के कोई कॉमन नहीं है, यानी three is that the highest common factor, यानी आपका इसका एच सी एफ जो हो जाएगा, जो कॉमन होगा वही होगा। तो एच सी एफ कॉमन में कौन सा हो गया, थ्री हो गया, तो बस ये थ्री हो जाएगा। कितना सिंपल है बच्चों, ठीक है। ये आपका एच सी एफ हो गया, एच सी एफ थ्री हो गया और L C M four hundred twenty हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग देखें, अब यहाँ पर हम लोग देखें डिवीजन मेथड भी यहीं पर सामने देख लेते हैं, डिवीजन मेथड भी यहीं पर सामने देख ले। तो डिवीजन मेथड में अगर करना हो तो पहले बारह से पंद्रह में करके देख लो एक बार, एक बार बारह, तीन बचा तीन चौका बारह हो जाएगा ये, ठीक है, तीन चौका बारह कट गया, तीन को उठाना है और इक्कीस में करना है तो कितना होगा तीन सत्ते इक्कीस कट गया, तो यहाँ पर एच आ गया डिवीजन मेथड से थ्री। ये हम आपको क्लियर करा रहे हैं, ठीक है बच्चों, क्लियर करा रहे हैं। अब यहाँ पर अगर हम लोग एलसीएम निकाले तो एलसीएम भी एक बार देख लीजिए बच्चों। तो अगर डिवीजन मेथड से एलसीएम देखें तो दो छक्के बारह, पंद्रह, सॉरी तीन से जाएगा ये, तो तीन चौका बारह और तीन पाँचे पंद्रह और तीन सात इक्कीस, ठीक है बच्चों। अब ये चार पाँच सात है, कटेगा ही नहीं, तो तीन चौका बारह, बारह पाँच साठ और साठ छक साते चार सौ बीस। ओके, सो यहाँ पर आप बिल्कुल ही क्लियर कर लिए ना, दोनों मेथड आपको हमने बताया। पहला मेथड है जो कि हमने बताया, जो कि यहाँ पर कंपलसरी कर रहा है क्वेश्चन में कि प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज़ करके ही आपको एलसीएम एचसीएफ निकालना, प्राइम फैक्टराइजेशन का मेथड का यूज़ करके हमने एलसीएम एचसीएफ निकाल दिया। एंड देन आफ्टर आपको डिवीजन मेथड से भी निकालना। प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से जब एलसीएम निकाल रहे हैं तो आपको हमने पहले ही बताया जो कॉमन है उसको एक बार लिखना है, बाकी जो बच जाएगा उसको बाकी को लिख देना है, ठीक है। और एचसीएफ अगर निकालना है तो जो कॉमन है बस उसी को लिखना है। हायर कॉमन फैक्टर बोलता है ये, हायर कॉमन फैक्टर यानी कि हाईएस्ट में जो फैक्टर है, सबसे बड़ा फैक्टर, और वो भी कॉमन होना चाहिए, बड़ा में कॉमन फैक्टर होना चाहिए। तो बड़ा में कॉमन फैक्टर आपके पास यही वाला थ्री इज दैट द, अगर अदर कोई एक और कॉमन फैक्टर होता है तो उसको भी उठाकर दोनों के बीच की मल्टीप्लिकेशन करते हैं, बट कॉमन होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए? कॉमन होना चाहिए। तो ये बात हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको कैलकुलेट कर पाते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, एक इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग चेकआउट कर लेते हैं, सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी नाइन। तो सेवनटीन का अगर हम लोग देखें तो सेवनटीन को सेवनटीन ही लिखेंगे, ठीक है, इसका तो कोई फैक्टर निकलेगा नहीं। ट्वेंटी थ्री को ट्वेंटी थ्री लिखेंगे और ट्वेंटी नाइन को भी ट्वेंटी नाइन ही लिखेंगे। यानी सीधे सीधे अगर बात बोले कि एलसीएम अगर निकालना हो तो क्या हो जाएगा, seventeen into twenty three into twenty nine, और इन तीनों के बीच की एचसीएफ आप अंदाजा लगाओ क्या हो सकता है, एक होगा H C F, H C F is one. तो आप डायरेक्टली भी अगर बनाओगे इसको तो क्या ही दिक्कत है, कोई दिक्कत ही नहीं है, डायरेक्टली ये बनने वाला है, क्योंकि इसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकालोगे सेवनटीन ही, seventeen prime factorization, seventeen one seventeen, twenty three का वही होगा, ट्वेंटी नाइन का वही होगा, तो सो सीधी सी बात है। अब अगला वाला जो नेक्स्ट है ये थर्ड वाला, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है, एट, ठीक है, थर्ड वाले का एट, एट क्या करना है कर लीजिए, दो चौका आठ, दो दूना चार, दो एकम दो, उसी के उसके साथ हम लोग करते हैं नाइन को, तो नाइन को कर लेते हैं कितना, नाइन को थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, एंड then twenty five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, वन ज़ा one, so eight is equal to two into two into two, और नाइन को हम लोग लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, और ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं five into five. Okay, so very simple. अब हम लोगों को क्या करना है, कॉमन आउट करना है। तो बच्चों इसमें से कोई भी कॉमन निकल नहीं रहा है, कोई भी कॉमन नहीं निकल रहा है। अब जब कोई भी कॉमन नहीं निकल रहा है बच्चों तो फिर क्या करेंगे, कोई भी कॉमन निकला तो मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका two into two into two into three into three into five into five. ये पूरा का पूरा एलसीएम ही होगा बच्चों, ये पूरा का पूरा एलसीएम हो जाएगा। तो दो दूना चार दूना आठ, तीन तिया नौ और पाँच चार पच्चीस, ऐसे करेंगे। अब इसका पच्चीस का नौ से करेंगे तो ये कितना बार में चला जाएगा, तो ये पच्चीस दो सौ दो सौ पच्चीस, ठीक है, नौ बार में जाएगा तो दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का आठ से मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो कितने बार में चला जाएगा, तो आठ दूना सोलह और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस होगा मतलब लगभग अठारह सौ ना, आठ पंचालीस, ठीक है, अठारह सौ होगा, ठीक है। और एच सी एफ अगर निकालना हो तो एच सी एफ में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इसका एच सी एफ भी कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो एच सी एफ कितना हो जाएगा, एक।
अब आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ से आठ में नौ से भाग कीजिए, एक बार में एक एक एस सी एफ हो गया, उसके बाद एक से पच्चीस में कर दीजिए। तो sir simply simply S F one and L C M is eighteen hundred, ठीक है। कंफर्म कर लेते हैं, आठ पाँच चालीस, आठ दूना सोलह और चार बीस, आठ दूना सोलह और कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों आठ पाँच चालीस जीरो चार, आठ दूना सोलह चार बीस, दो कैरी करेंगे, आठ दूना सोलह दो अठारह, हाँ, ठीक है, एटीन हंड्रेड ही होगा, ठीक है, हम्म, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर क्वेश्चन, कहता है given that H C F we have given H C F of this number is nine, find the L C M of this number. इसी नंबर का एलसीएम निकालना है। आप एक फॉर्मूला पढ़े ही पढ़ चुके हैं कि H C F into L C M is equal to product of both the numbers, बस यही फॉर्मूला यूज़ करना है। तो एच सी एफ आपके पास दे रखा है नाइन इंटू एल सी एम हमें नहीं पता है, उसके बाद दोनों नंबर दे रखा है हम लोग के पास, तो ऐसे लिख देंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इससे इसको कटाएंगे, कोई कटेगा, नौ साते तिरसठ, तो नौ साते तिरसठ होगा तो ये होगा दो और साठ ना, और नौ तिया सत्ताईस, तो ये हो जाएगा नौ साते और नौ तिया तो सत्ताईस, ठीक है। तो एलसीएम इज इक्वल टू हो गया आपके पास three hundred six into seventy three. अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आप ऐसे कर सकते हो सिंपली, तीन छक अठारह, एक तीन तिया नौ, सात छक बयालीस और चार सात तिया इक्कीस, ठीक है, आठ तीन नौ चार तेरह और दो दो, ओके। सो इतना वैल्यू हो गया, यानी बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। कितना आ गया एलसीएम, बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। तो दैट इज़ द एलसीएम। तो यह हमसे पूछ रहा था कि जब एच सी एफ ना होगा तो एलसीएम कितना होगा। सो कैलकुलेशन करके हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन आपके पास है, ये six to the power N है बच्चों, six to the power N है बच्चों, ठीक है। Check whether six, six to the power N can end with the digit zero for any natural number N. क्या किसी भी एन का कोई भी वैल्यू हो, नेचुरल नंबर हो, कोई भी एन का वैल्यू हो, वन से लेकर, वन से लेकर इन्फिनाइट तक, तो क्या, क्या जो सिक्स का पावर अगर कुछ भी हो, नेचुरल नंबर में कुछ भी हो, तो क्या वो जीरो से एंड हो सकता है, वह संख्या जीरो से क्या एंड हो सकता है? इट मीन्स कहने का मतलब समझिएगा बच्चों कि सिक्स टू, अगर इफ, अगर हम लोग ऐसा कर ले क्या कि if, uh, if value of, value of n is nat-, any natural number is any natural number, ठीक है, कोई भी नेचुरल नंबर का रहा है, कोई भी वैल्यू नेचुरल नंबर हो, तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं कि n की वैल्यू वन टू three dot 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 infinity तक जाएगा। तो अब यहाँ पर हम एज्यूम कर ले कि एन की वैल्यू अगर एक हो तो six to the power n है, तो six to the power one हो जाएगा तो सिक्स होगा। अगर एन की वैल्यू टू मानते हैं तो six to the power two thirty six हो जाएगा। Six to the power three n की वैल्यू थ्री होता है तो ये हो जाएगा आपका टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो क्या एज पॉसिबिलिटीज़ बन रही है कि, कि सिक्स की पावर कोई ऐसा हो जिसका यूनिट डिजिट जो है वो ज़ीरो यानी एंडिंग विद ज़ीरो होगा, एज पॉसिबल लग रहा है ऐसा बच्चों? तो आप देखो पहले तो सिक्स को तोड़ोगे तो क्या आएगा, सिक्स को तोड़ोगे तो आएगा टू इंटू थ्री, तो six to the power n को लिख सकते हैं two into three to the power n, two into three to the power n. अब यहाँ पर आप बात को समझिएगा बच्चों कि ज़ीरो से एंड तभी होता है कोई भी नंबर जब उसके as possible at least at least एक पेयर होना चाहिए टू इंटू फाइव का। जब तक टू इंटू फाइव का एटलीस्ट एक पेयर नहीं होगा तब तक वो जीरो से एंड नहीं होगा, क्योंकि हम लोगों को जीरो लाना लास्ट में और जीरो तभी आएगा जब वो दस हो, दस होता है तब ये टू इंटू फाइव करते हैं तो एंडिंग विथ जीरो, ठीक है। दस हो, बीस हो, ठीक है, तीस हो, तो इस ट्वेंटी, थर्टी, हंड्रेड या कोई भी वैल्यू ले लीजिए बच्चों, कोई भी वैल्यू ले लीजिए जिस जो एंडिंग विथ जीरो हो उसमें एटलीस्ट एक तो पेयर आएगा ही टू इंटू फाइव का। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये नंबर है लेकिन इसमें टू इंटू फाइव का कोई पेयर नहीं है अभी तक, तो हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग बोल सकते हैं कि इसका जो फैक्टर है इसको जब हम तोड़ते हैं तो इसका टू इंटू फाइव कोई टू इंटू फाइव का कोई पेयर नहीं आ रहा है, तो टू टू इंटू फाइव का कोई पेयर नहीं आ रहा है, इट मीन्स हम कह सकते हैं कि ये कभी भी एन का कोई भी वैल्यू हो, कोई भी वैल्यू हो, वो जीरो पर एंडिंग नहीं हो सकता, क्योंकि वो टू इंटू फाइव का एटलीस्ट वन पेयर होना ही चाहिए। जब भी कोई भी नंबर अगर जीरो से एंड होता है, आप चेकआउट कर सकते हैं, कोई भी नंबर जीरो से एंड होता है इट मीन्स उसमें एटलीस्ट कम से कम एक पेयर होगा टू इंटू फाइव का। Without having a pair of two into five the the any numbers can't ending with digit zero, मतलब कोई भी नंबर हो वो जीरो पर अंत नहीं हो सकता है, ठीक है। ये बात को हम लोगों को समझ ले। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव तो समझ में आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स को हम लोग देखते हैं अच्छे से और समझने की कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है। Explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and seven into six into five into four into three into two into one plus five are composite numbers. ये कंपोजिट नंबर्स है क्यों, इसको एक्सप्लेन करना है। So how can we explain it, कैसे एक्सप्लेन कर पाएंगे? तो सबसे पहले तो हम लिखते हैं फर्स्ट वाला seven into eleven into thirteen plus thirteen. इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, एक बार ध्यान से देखिएगा। थर्टीन प्लस थर्टीन है, थर्टीन को कॉमन उठा सकते हैं, तो seven into eleven into one, thirteen common हम लोग निकाल रहे हैं, ठीक है, थर्टीन को कॉमन कर रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं तो वन, प्लस का यहाँ कुछ भी नहीं तो वन। ओके, सो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, थर्टीन को हमने दोनों जगह से कॉमन निकाले तो यहाँ पर थर्टीन। ओके, सो यहाँ पर थर्टीन हुआ। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हो बच्चों कि सेवन इंटू अलेवन कितना होगा, सेवेंटी सेवन, ठीक है, और प्लस का one into thirteen. Okay, so seventy seven plus one seventy eight into thirteen. Okay, तो सेवेंटी एट इंटू थर्टीन, यहाँ पर कोई एक नंबर है, मान लेते हैं कोई नंबर ए था और उस नंबर को हम लिख सकते हैं seventeen, seventy eight into thirteen. So यहाँ पर एक कोई नंबर है जिसका फैक्टर है more than two, more than two, यानी इसमें एक और फैक्टर होगा ना वन, तो वन एक फैक्टर, इसके अलावा दो फैक्टर और है। इट मीन्स कि the given number is a composite number because of more than two factors, क्योंकि इस नंबर का गिवन नंबर का दो फैक्टर से ज़्यादा फैक्टर्स हैं, इसकी वजह से ये एक कंपोजिट नंबर है। बस ये बताना था। ये बोल रहा है कि क्यों कंपोजिट नंबर है, क्योंकि इसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स है, इसलिए वो कंपोजिट नंबर है। बिल्कुल समझ में आया बच्चों। अब एक ये वाला है, इसको भी आप आसानी से हल कर सकते हो। Seven into six into five into four into three into two into one plus का फाइव, फाइव फाइव केवल उठा लो बच्चों, बाकी को छोड़ दो। तो seven into six into four into three into two into one और प्लस का वन, क्योंकि हमने फाइव को उठा लिया। अब यहाँ से हम लोग अगर मल्टीप्लिकेशन करें तो क्या होगा, सतछक बयालीस और चार तिया बारह, बारह दूना चौबीस, तो बयालीस गुना चौबीस, ठीक है, सॉरी बयालीस गुना चौबीस, सात छक बयालीस हुआ, चार तिया बारह हुआ, बारह दूना चौबीस, ठीक है। अब प्लस का क्या हो गया, ये तो मल्टीप्लिकेशन कर दिए, प्लस का वन इंटू फाइव। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए बच्चों, तो twenty four, forty two into twenty four, चार दूना आठ, चार चौका सोलह, दो दूना चार और दो चौका आठ, तो आठ छः चार दस और नौ एक दस, यानी एक हज़ार आठ प्लस का वन इंटू फाइव। तो इसको जोड़ लेते हैं तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार नौ इंटू फाइव। तो ये भी कोई नंबर है, मान लीजिए बी, और बी नंबर को हम लिख सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स। तो इसको भी as a product of prime numbers लिखा जा सकता है, इसको भी as a product of prime numbers लिखा जाता है। तो हम लोग का थ्योरी क्या कहता है कि every composite numbers can be written as the product of prime numbers. तो बस यही थ्योरी तो है, और इसी थ्योरम का प्रयोग करके 1.2 से हम कह सकते हैं कि both the given numbers are composite numbers. Okay, तो बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा कि क्यों ये कंपोजिट नंबर्स हैं। अब आगे बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चंस को देख लेते हैं क्या कहता है। There is a circular path around a sports field. Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field while Ravi takes 12 minutes for the same, and suppose they both starts at the same point and at the same time and go in the same direction. After how many minutes will they meet again at the starting point? जैसे कि ये क्या है, सर्कुलर पाथ है, सर्कुलर पाथ में मूव करता है, तो दोनों एक ही टाइम से स्टार्ट करते हैं, लेकिन सोनिया 18 मिनट का समय लेता है जबकि रवि 12 मिनट्स का समय लेता है। तो एक पॉइंट से अगर स्टार्ट होता है तो रवि एक राउंड कंप्लीट कर लेगा 12 मिनट में, तो सोनिया अभी कुछ इधर ही पहुंची होगी, एक राउंड भी उसका कंप्लीट नहीं होगा क्योंकि वो 18 मिनट में कंप्लीट करती है। तो ये जब 18 मिनट में ये कंप्लीट करेगी तो रवि आधा राउंड मतलब डेढ़ राउंड चला गया होगा, ठीक है, डेढ़ राउंड चला गया होगा, मतलब फर्स्ट 18 मिनट्स में रवि डेढ़ राउंड होगा, मतलब 1.5 राउंड, जबकि सोनिया वन राउंड कंप्लीट की होगी। और जैसे ही जैसे ही सोनिया और आगे बढ़ती है, मतलब छः मिनट्स और आगे जाता है तो फिर रवि यहाँ आ जाता है। इट मीन्स कि वो मतलब कितने समय बाद एक बिंदु पर फिर से वो दोनों मिलेंगे, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ये तो हमने बता दिया कि इक्वालिटी क्या है, लेकिन वो बोल रहा है कि फिर एक ही बिंदु पर कब मिलेंगे। तो सिंपल सी बात है कि मल्टीपल देखना है कि लोअर कॉमन मल्टीपल यानी एलसीएम निकालना है कि दोनों का एक कॉमन मल्टीपल तो कभी ना कभी होगा ही ना, जहाँ भी वो कॉमन मल्टीपल होगा वहाँ उसका आंसर हो जाएगा, यानी कि उतना टाइम बाद वो मिलेंगे। जैसे कि ये 12 मिनट है, 12 मिनट के बाद फर्स्ट राउंड 12 मिनट में कंप्लीट होता है रवि का, सेकंड राउंड 24 में कंप्लीट होगा, थर्ड राउंड 36 में, फोर्थ राउंड ऐसे ही आ, आ, कितना हो जाएगा 48 में, ठीक है, इस तरीके से होगा। जबकि अगर हम बात करते हैं आ, सोनिया की, तो सोनिया 18, 36 और ऐसे ही चौवन, ठीक है, इस तरीके से। तो लोअर कॉमन फैक्टर मतलब सबसे पहले कॉमन फैक्टर कौन सा, देखो यहाँ पर आप देख सकते हो thirty six, thirty six, thirty six, thirty six, यानी आफ्टर 36 मिनट्स दोनों एक दूसरे से मिलेंगे। 36 मिनट बाद, 36 मिनट बाद दोनों एक दूसरे से मिल जाएंगे। उस समय रवि का तीन राउंड होगा और सोनिया का दो ही राउंड होगा। अब इसी चीज़ को एलसीएम निकालना है, देखो ये भी ये भी एलसीएम ही मेथड है और डायरेक्ट डिवीजन मेथड से भी एलसीएम निकाल सकते हैं। बारह और अठारह का हमें एलसीएम निकालना है, दो छक बारह और दो नौ अठारह, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, ठीक है, हो गया। दो गुने तीन गुने दो गुने तीन, दो तिया छः, छः दूना बारह, बारह तिया छत्तीस, तो एलसीएम कितना आ गया छत्तीस। और ये आंसर होगा बच्चों, यही आंसर होगा, ठीक है। फाइनली ये आपका क्वेश्चन बन गया, एलसीएम निकालना था, कुछ करना नहीं था, ठीक है। अब थ्योरम 1.3 है बच्चों, थ्योरम 1.3 जिसको हम लोग पढ़ेंगे अगले वीडियो लेक्चर में, अगले पार्ट जो आने वाला है पार्ट थ्री, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे इसको। पार्ट थ्री में डिस्कस करने वाले हैं किसको, थ्योरम 1.3 को बच्चों। ओके, सो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही। बाकी आपको पसंद आया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और खूब पढ़िए मन लगा के। धन्यवाद।